Hello guys, welcome to SONY ONLINE CLASSES. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं संयुक्त परिवार के दोष के बारे में, यानी जॉइंट फैमिली के क्या-क्या डिमेरिट्स होते हैं। आर्थिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो फर्स्ट पॉइंट जो है वो संयुक्त परिवार के दोष में श्रमिकों की कुशलता में बाधक। तो क्या है ये कुशलता में बाधक? जॉइंट फैमिली में सारा बोझ जो होता है ना, दो चार कमाने वाले व्यक्तियों पर ही होता है। इस कारण उनमें उन्हें काफ़ी परिश्रम करना पड़ता है, हार्ड वर्किंग करना पड़ता है। इसके कारण उनका स्वास्थ्य यानी उनके हेल्थ पे इसका काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है, बैड इम्पैक्ट पड़ता है। इसलिए उनकी कुशलता दिनों दिन घटती जाती है या उनकी बहुत जल्द मृत्यु हो जाती है, यानी कम एज में ही उनकी डेथ हो जाती है। यदि किसी व्यक्ति के ऊपर अधिक लोगों का अगर भरण पोषण का भार होगा तो यह भरण पोषण संबंधित समस्या ही उसके लिए घातक सिद्ध हो जाती है, क्योंकि उसी की चिंता में वह व्यक्ति दिन रात सोचता रहता है और अंत तक उसकी कुशलता को घटाती रहती है और वो बीमार पड़ जाता वह व्यक्ति। नेक्स्ट जो पॉइंट है, श्रमिकों की गतिशीलता में बाधक। तो कैसे ये गतिशीलता में बाधक है? संयुक्त जो फैमिली है यानी जॉइंट फैमिली है, अनेक नाते रिश्तेदार एक साथ रहते हैं और उनमें सहयोग की भावना होती है, प्रेम होता है, प्यार होता है, सद्भावना की भावना दृढ़ इतनी हो जाती है कि जिनके कारण जॉइंट फैमिली के जितने भी मेंबर्स हैं ना, वो अपने परिवार के साथ एक कठोर बंधन में बंध जाते हैं और इस परिवार से अलग होकर अपने अस्तित्व की कल्पना करना भी वे छोड़ देते हैं। कभी नहीं सोचते कि वो अपनी फैमिली को छोड़कर बाहर जाए, बाहर कोई जॉब करे या अच्छा काम करे। इसके फलस्वरूप व्यक्तिगत उन्नति के अवसर प्राप्त होने पर भी वे अपना परिवार छोड़ कर दूसरे शहर में जाना पसंद नहीं करते, विशेषकर उन शहरों में जो कि उनके परिवार के शहर से बहुत दूर है, कोसों दूर है। इसके परिणाम स्वरूप न केवल उनके भावी जीवन की उन्नति रुक जाती है, बल्कि श्रमिकों की गतिशीलता संतुलित ढंग से भी नहीं हो पाता है। तो आर्थिक दृष्टिकोण से ये सारे डीमेरिट्स हैं जॉइंट फैमिली के। एंड अगर सामाजिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो क्या क्या डीमेरिट्स है जॉइंट फैमिली के, तो फर्स्ट पॉइंट है निकम्मे व्यक्तियों की वृद्धि। ये इम्पोर्टेंट है, काफ़ी इम्पोर्टेंट पॉइंट है सामाजिक दृष्टिकोण से अगर देखा जाए। जॉइंट फैमिली में सबको खाने पीने को मिल ही जाता है, बेकार व्यक्ति भी भूखे नहीं मरता, क्योंकि वो बेकार बैठा है लेकिन और लोग कमा रहे हैं ना, तो उनके कमाई से वो खाना खाता है, भूखा नहीं रहता। ऐसे व्यक्तियों के दो प्रमुख कारण ये भी होते हैं, एक तो बैठे बैठे खाना और मजाक उड़ाना, और दूसरे अपने जैसे निकम्मे संतानों को पैदा करना होता है, यानी जन्म करना होता है। एंड जैसे वो निकम्मे होते हैं ना, तो अपने बच्चों को, अपने संतानों को भी अपनी तरह वो उसे यूजलेस बना देते हैं। जॉइंट फैमिली न केवल निकम्मे व्यक्तियों की संख्या को बढ़ाने में सहायक है, सहायता करती है, बल्कि उनके आत्माभिमान को भी नष्ट करता है। उनका जो आत्माभिमान होता है, जो स्वाभिमान होता है, सबको डिस्ट्रॉय कर देता है। दोनों ही स्थितियां समाज और परिवार के लिए एक गंभीर समस्या होती है। नेक्स्ट जो पॉइंट है, व्यक्तित्व के विकास में बाधक।
जॉइंट फैमिली में रहते हुए विशेषकर होनहार लड़कों के व्यक्तित्व का विकास नहीं हो पाता है, क्योंकि वहाँ सब धान बाईस पसेरी के भाव से तौले जाते हैं, इस कारण किसी को विशेष सुविधा प्राप्त नहीं होती है। नेक्स्ट जो पॉइंट है, द्वेष और कलह। जॉइंट फैमिली में ये चीज़ आपको बहुत देखने को मिलेगा, द्वेष यानी जेलस, जेलसी, इसी कारण फाइट होता है एंड घर का जो माहौल है वो काफ़ी ख़राब कर दिया जाता है। जॉइंट फैमिली में द्वेष और कलह का राज्य होता है। पूरा आपका जॉइंट फैमिली वो जेलस से ही भरा हुआ होता है, क्योंकि सदस्यों के पारस्परिक हितों में संघर्ष होता रहता है। विशेषकर स्त्रियों में सदैव छोटी छोटी बातों को लेकर झगड़ा हो जाता है। उनमें अपने अपने बच्चों को लेकर कंपटीशन हो जाता है कि एक का बच्चा अच्छे स्कूल में जा रहा है तो दूसरा का बच्चा क्यों नहीं जाएगा, एक बच्चा अच्छा खा रहा है तो दूसरा बच्चा अच्छा क्यों नहीं खाएगा, या फिर कैसे खा रहा है। तो इस तरह से बहुत सारे रीजन्स है जिसके कारण स्त्रियों में छोटी छोटी बातों पे झगड़ा होना स्टार्ट हो जाता है एंड फिर वही एक कलह कलेश का रूप ले लेता है। नेक्स्ट जो डीमेरिट है जॉइंट फैमिली का, बाल विवाह को प्रोत्साहन। जॉइंट फैमिली में बाल विवाह को काफ़ी प्रोत्साहन मिलता है, क्योंकि घर के जो बुज़ुर्ग होते हैं छोटे बच्चों को ही बोलते हैं कि उनकी विवाह आप करा दीजिए। जॉइंट फैमिली में छोटे छोटे लड़के हो या लड़कियाँ हों, सभी का विवाह हो जाता है, क्योंकि विवाह कर्ता की मर्ज़ी के ऊपर है, ना कि विवाह करने वालों पर। जो लड़कियाँ होती है उनके विवाह के संबंध में ना तो उनसे राय ली जाती है और ना ही उनसे पूछा जाता है, ऐसी कोई आवश्यकता समझी जाती है। वे एक प्रकार से परिवार पर बोझ होती है, बोझ समझी जाती है और इसलिए जल्दी जल्दी उस बोझ को सर से उतारने की बात लोग करते हैं, सोचते हैं, सभी लोग ऐसा सोचते हैं और यह प्रयत्न भी किया जाता है कि कम से कम खर्च में उनका विवाह हो जाए, कोई दान दक्षिणा ना देना पड़े, दहेज ना देना पड़े। क्योंकि खास करके हिंदू सोसाइटी में देखा जाता है ना कि ऐसे रेयर फैमिली होती है जो विदाउट डॉरी मैरिज करती है, नहीं तो उन्हें क्या पढ़ी लिखी लड़की भी चाहिए, खूबसूरत भी होनी चाहिए, घर का सारा काम काज भी उसे आना चाहिए एंड अपने साथ बहुत सारा उन्हें डॉरी भी लाना है। और उसके बाद फिर आफ्टर मैरिज उसे फिर वो लोग क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं कि ये कम डॉरी लाई है या नहीं लाई है इस तरह से, एंड उसे बहुत ही ज़्यादा झेलना पड़ता है अपने ससुराल में जाकर। तो जॉइंट फैमिली में ये सारे हैं बैरियर डीमेरिट्स। फिर मिलते हैं नहीं वीडियो में, नहीं टॉपिक के साथ। जय हिंद।